नमस्ते, मैं हूं Sanjay Dixit और आप देख रहे हैं The Jaipur Dialogues. बात करेंगे Nitish Kumar की और Lalu यादव की। तो Nitish Kumar जो थे वो गए थे दूल्हा बनने और Lalu यादव जो थे वो काम कर रहे थे नाई का, यानी वो लेके गए थे Nitish Kumar को दूल्हा बनाने। और भाई हुआ क्या वहाँ पर Bangalore में कि दूल्हा तो छोड़ो, उनको बारात में भी शामिल नहीं किया गया। देखिए, जैसे ही वो पहुंचे तो वहाँ पर पता चला कि डीके शिवकुमार इत्यादि ने पोस्टर लगवा दिए और उनकी जो पलटू राम की छवि थी उसको लिखा दिया कि भाई अस्थिर, अस्थिर, उनको अस्थिर बता दिया गया, यानी कह दिया गया कि भाई तुम पलटू राम हो, तुम्हारे ऊपर किसी भी प्रकार का भरोसा नहीं किया जा सकता। ये तो वहाँ पर लग गए होर्डिंग्स और पोस्टर, तो उसको देख के ही Nitish Kumar जी जो हैं वो निश्चित रूप से उनकी जो उबाल आया था उनकी बासी कड़ी में वो थोड़ा सा डाउन हो गया होगा। उसके बाद जो हुआ उस मीटिंग में वह तो अभूतपूर्व है। अब लालू जी की बताएं, लालू जी वो नाई बन के उनको क्यों आगे बढ़ाना चाहते थे? वो इसलिए बढ़ाना चाहते थे कि भाई किसी तरह से ये संयोजक बन जाएं। ये जो नया गठबंधन बना है जिसका आजकल नाम कर दिया गया है एनडीए, और इसको भी Nitish Kumar ने बहुत नहीं सराहा, क्योंकि Nitish Kumar जो हैं वो थोड़ा बहुत इतना तो है कि वो जानते हैं कि भाई जब बिहार में इंडिया वर्सेस भारत चलेगा तो क्या होगा। खैर उसकी बात हम अलग करेंगे, लेकिन Nitish Kumar को बिल्कुल ही भाव नहीं दिया गया। Nitish Kumar को यह पूरी प्रत्याशा थी कि उनको संयोजक बना दिया जाएगा इस गठबंधन का, आ, लेकिन संयोजक तो बनाया ही नहीं गया। उल्टे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें ये अनाउंस किया गया कि भाई हमारी कांग्रेस की तो कोई विशेष इच्छा नहीं है इसका अध्यक्ष बनने की, हम कोई प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट नहीं प्रोजेक्ट कर रहे, और प्रोजेक्ट करें भी कैसे, क्योंकि जब तक राहुल गांधी का जो दोष सिद्धि का अपराध को दोष सिद्धि है वो जब तक हट नहीं जाता तब तक तो वो वैसे भी क्लेम नहीं कर सकते। लोग कहेंगे कि भाई आप तो लायक ही नहीं हो लड़ने के, तो फिर आप कैसे करोगे। लेकिन जैसा भी मैं आजकल के सुप्रीम कोर्ट को जानता हूँ और जो बड़े माई लॉर्ड हैं जो उन्होंने कह भी रखा है कि भाई वे सरकार को एक प्रकार से चेक करने का काम करते हैं। तो उन्होंने अपना जो रोल है वो अब कॉन्स्टिट्यूशन को यानी संविधान को प्रोटेक्ट करना या संविधान की सुरक्षा करना नहीं रख रख न रख के पूरी तरह से उसके आगे एक कदम बढ़ा के उनका कि भाई हम इस सरकार को चेक करते रहेंगे, हम सरकार का उल्टा करेंगे, जो ये सरकार करेगी उसका उल्टा करना जो है ये हमारी ड्यूटी है, ऐसा आजकल माना जा रहा है और ऐसा हम देखते भी हैं कि कई बार ऐसा होता है। तो मेरी भविष्यवाणी ये है कि कन्विक्शन पे स्टे तो मिल जाएगा और वो ही अच्छा है। अच्छा इसलिए है कि राहुल गांधी ही रहेंगे तो ही होगा, लेकिन जो खड़गे जी ने कहा कि भाई हम अभी अध्यक्ष जो है वो नहीं बनाएंगे, तो वो अध्यक्ष क्यों बनाएंगे जब तक कि राहुल गांधी जी जो है वो पूरी तरह से पाक साफ निकल नहीं आते, उनकी जो समस्याएं उन्होंने खड़ी की हैं अपने लिए उससे, तब तक तो वो निश्चित रूप से नहीं कहेंगे ये। बाकी और कौन बनेगा वो हम देख ही रहे हैं कि शताब्दी रॉय जो खासुल खास हैं ममता दीदी की, उन्होंने देखा कि कांग्रेस कह रही है कि हमारा आवश्यक नहीं है इसका नेतृत्व करना, तो वो कह रही हैं कि भाई प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट मुझको बना दो। तो प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट ममता दीदी बन जाए। संयोजक पहले जो फेस बनना चाहते थे Nitish Kumar, वो तो रह गए। Lalu यादव का ये था कि भाई Nitish Kumar को संयोजक बना के और उनको कहो कि भाई तुम जाओ, ऐसा करो, तुम बैठो जाके दिल्ली में और वहाँ से पूरा का पूरा काम संभालो और बिहार जो है वो बिटवा को दे दो। उनकी बहुत पुरानी ये आशा प्रत्याशा है, क्योंकि वे स्वयं भी चुनाव लड़ नहीं सकते। यदि वे चुनाव लड़ सकते होते तो फिर आप जानते हैं Nitish Kumar का तो कभी नंबर ही नहीं आता। और Nitish Kumar जो ये रोज़ पलटू राम वाला गेम खेलते हैं वह केवल इसलिए संभव हो सका है क्योंकि राहुल गांधी जी ने उनके हित में लाया हुआ जो ऑर्डिनेंस था वो फाड़ दिया था। यदि राहुल जी ने वो ऑर्डिनेंस उस दिन फाड़ा ना होता तो आप ये सोच सकते हैं कि <clears throat> बिहार की दशा कुछ और ही होती और पलटू राम जी बार बार पलटी मारने में सफल नहीं होते। 2015 का चुनाव पलटू राम जी लड़े थे खुद मुख्यमंत्री प्रत्याशी बनकर, क्योंकि लालू जी जो थे वो अयोग्य थे लड़ने के लिए, और उसलिए 2015 में लालू जी उनको आगे करके बीजेपी को बाहर रखने के लिए तैयार हो गए थे। यदि ऐसा न होता तो 2015 में भी लालू ही फेस होते, तब Nitish Kumar बाहर नहीं जाते। बिल्कुल <clears throat> आपको अगर ध्यान न हो तो 2015 में मैंने अपने Twitter अकाउंट पे, उस समय मेरे पास Twitter अकाउंट ही था, यूट्यूब नहीं था, तो 2015 में मैंने अपने Twitter अकाउंट पे ये कहा भी था कि केंद्र सरकार को ये चाहिए कि वह ऑर्डिनेंस जो वो अध्यादेश जिसको फाड़ दिया था उसको लागू कर दें, क्योंकि उसको लागू करने से फिर हमारे लालू जी को रिलीफ मिल जाती और लालू जी चुनाव लड़ने लायक हो जाते। लालू जी चुनाव लड़ने लायक यदि हो जाते तो Nitish Kumar की ये जो रोज की पलटी गुलाटी है ये समाप्त हो जाती। अब इनकी पलटी गुलाटी मैं आपको बताता हूँ कि लगभग समाप्त हो गई है। अब आगे पलटने का स्कोप अब बहुत कम बचा है। वो इसलिए कम बचा है कि यद्यपि वो भारतीय जनता पार्टी में बार बार आना चाहते हैं, बार बार संकेत दे रहे हैं, और जब उनको लेने से इनकार कर दिया गया तो सम्राट चौधरी जो इनके राह में कांटा बनकर खड़े हुए हैं, क्योंकि वो भी उसी लवकुश समीकरण जिसको बोलते हैं कुर्मी कोरी वाले समीकरण से ही आते हैं, तो उन्होंने उनकी राह जो है वो ब्लॉक करी, तो वो उससे इतने क्रुद्ध हुए कि उन्होंने पूरा लाठी चार्ज करवा दिया पटना में, ऐसा जैसा कि कभी किसी राजनीतिक दल के कार्यकर्ताओं पर बिहार के इतिहास में कभी नहीं हुआ। तो दिख रहा है आपको Nitish Kumar जी जो हैं जाना तो आज भी चाहते हैं, मन में लड्डू उनके फूट रहे हैं, उनको यह पता है कि तेजस्वी किसी भी दिन उनको ले जाएगा, उसको केवल सात सीट चाहिए। बल्कि मुझे तो लगता है कि यदि थोड़ी सी स्मार्ट हो बीजेपी वाले तो वो जदयू वाले जो 26 नेता और 26 एमएलए उनके पास बैठे हुए हैं आने के लिए, उनमें से कुछ को भेज दें तेजस्वी के पास, तो कम से कम पलटू राम की जो पलटी है वो ख़त्म हो जाए। और जो धरातल पर कुर्मी वर्सेस यादव जो मगध क्षेत्र में इतना स्पष्ट चलता है वो और भी ज़्यादा खटास में बदल जाए। लेकिन पता नहीं ये भारतीय जनता पार्टी वाले करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि बिहार भारतीय जनता पार्टी में जो भी होता रहा है वो सब कुछ हाई कमांड से होता रहा, और हाई कमांड जो है बिहार के मामले में बहुत अधिक सफल नहीं रही है। यदि सफल रही होती तो ये आप सोच सकते हैं कि जिस पार्टी को दो सीटें मिली हों पिछले लोकसभा चुनाव में, उसको सत्रह सत्रह सीटों बराबर बराबर पे उस पर समझौता कर ले। और भाई ऐसी क्या व्यवस्था थी, ऐसी क्या मजबूरी थी, कहाँ जाते उस समय Nitish Kumar? उनके पास तो इतना समय भी नहीं था कि पलट के कहीं जा सकते थे। लेकिन फिर भी आपने किया। आपके एक इतिहास रहा है भारतीय जनता पार्टी का कि वो Nitish Kumar से सदैव ब्लैकमेल होते रहे हैं। ये Nitish Kumar की भारी सफलता कही जाएगी कि भाई कैसे वो ब्लैकमेल कर लेते थे। लेकिन कांग्रेस वालों को ब्लैकमेल नहीं कर पाए इस बार। कांग्रेस वालों ने Nitish Kumar को उनका रास्ता दिखा दिया, उनके खिलाफ होर्डिंग भी लगा दी, पोस्टर भी लगा दिए और उनको ये भी कह दिया कि तुमको संयोजक नहीं बनाएंगे। कुछ लोग जो हैं अस्थिर प्रकृति के हैं, ये भी आ गया। अस्थिर प्रकृति के लोगों को वो किसी भी प्रकार से इस पर देने के लिए तैयार नहीं हुए। तो एग्जिट Nitish Kumar. अब Nitish Kumar क्या करेंगे? अब देखिए कांग्रेस ने भी अपनी जो राहें हैं वो बिहार में थोड़ी सी दुरूह कर ली हैं, क्योंकि कांग्रेस की वैसे सही पूछिए तो अकेले कोई औकात है नहीं बिहार में। तो Nitish Kumar और Lalu यादव को नाराज़ करके वो क्या करेंगे कि अब Nitish Kumar और Lalu यादव उनको भाव कम देंगे, हो सकता है ना भी दें कि अच्छा बहुत ज़्यादा बनते हो ना, लड़ लो तुम अपने आप अलग से, लड़ के दिखाओ। एक सीट उनकी वो किशनगंज वाली आई थी पिछली बार, वही फिर आ जाएगी, उससे ज़्यादा उनकी औकात नहीं। उत्तर प्रदेश में तो वो भी नहीं आनी, रायबरेली भी नहीं आनी इस बार। तो भाई पूरा का पूरा जो ये उत्तर प्रदेश बिहार वाला जो आपका जो हिंदी क्षेत्र है, हिंदी भाषी क्षेत्र है, साथ में राजस्थान, छत्तीसगढ़ और राजस्थान भी मिला लीजिए, तो इस पूरे क्षेत्र में इनका फिर से सफाया होना मुझे लग रहा है कि तय हो गया है। इसी प्रकार का काम कांग्रेस ने Nitish Kumar को नाराज़ किया। Nitish Kumar तो गए, लेकिन Nitish Kumar की पुरानी हिस्ट्री है, उनका पुराना इतिहास है, उनका पुराना नारा है क्या कि खुद तो डूबेंगे मगर यार को ले डूबेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।